दोस्तो अपने अगर हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर लें और बगल वाले घंटे को भी दबादें क्योंकि हम लाते रहते हैं नए-ने बिजनिस आइडियाज और नए नी जैनकारी के वाला के लिए आज हम इसी उने बताएंगे कि कैसी हम पेपर कप मेकिंग उद्योग खोल कर महीना में लाखों रुपया कमा सकते हैं दोस्तो इसी वीडियो में हम आगे आपको लाइफ दिखाएंगे कि पेपर कप किस तरह से बनाया जाता है तो दोस्तों सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि पेपर कप होता क्या है दोस्तों पहले जो है प्लास्टिक कप यूज किया जाता था हम लोग प्लास्टिक कप यूज करते थे कॉफी पीने में टी पीने में या फिर आइस्क्रीम खाने में तो उस समय होता क्या था जब हम ल और उसमें मिल जाता था उस चीज में जैसे माले जी हम कॉफी रखते हैं तो कॉफी में जो है वो केमिकल मिल जाता था और जब हम पीते थे तो हम लोग के सरीर में चला जाता था और वो केमिकल पहुत ही नुक्सान पहुशाता था हम लोग के सरीर को तो अलग-अलग तरह का बीमारी फैला देता था सरीन में, जिसे कारण उसे बैन लगा दिया गया है, अब जो है, उसे पूरी तरह से बैन लगा दिया गया है, और इसके बाद जो है, अब थर्मकोल हलका फलका चलता है, और पेपर कप जो है, जादा तर चलता है, है ना, हम जहां भी जाते हैं, जाद प्रियावरन के अनुरूप है इसका यूझ करने में कोई भी प्रॉलम नहीं आती है किसी वह तरह का बीमारी नहीं होती है जिसके कारण ये बहुत अच्छा प्रोडक्ट है घर से हम बाहर निकलते हैं और हर जगह देखते हैं इसका यूझेज चाहे हो आइस्क्रीम पार्लर हो या पिर कहीं भी देखते हैं इसका यूज पार्टी फंक्शन सब जगह इसका यूज किया जाता है तो इसका जो है डिमांड मार्केट में बहुत ही ज्यादा है इसलिए ऐसे में हम लोग इसका उद्योग खोल के और अच्छा खासा मुनाफ़ा कमा सक लगते हैं तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं कि इसमें रहा मेटरिल कौन-कौन सी चरोध परती है तो दोस्तों इसमें जो है ज्यादा नहीं लगती है सिर्फ फेपर लगता है और अगर आप उस पे प्रिंटर बनाना चाहते हैं जैसे कि देखिए यहां यह जो है जरौत नहीं होता है तो अगर आप इस तरह का कप बनाते हैं तो इसमें कोई भी कलर का जरौत नहीं होगा और अगर आप जो है इस तरह का कप बनाते हैं प्रिंटेड कप तो इसके लिए आपको जो है कलर का भी जरौत होता है इस प्रिंट को इस पे प्रिंट करने के लिए चलिए अब जो है हम प्रोडक्शन कैसे किया जाता है यह देख लें थे हैं झाल जाता है यह दो हैं लेख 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 दोड़ किया है झाल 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 आप जो है इसमें जो है कई तरह का पेपर कप बना सकते हैं जिसके 90 ml का 100 ml का 110 ml का 150 ml का 210 ml का यहां दियागा है नंबर अफ कप पर टन यानि एक टन में आप कितना कप बना सकते हैं देखिए एक टन पेपर में आप जो है 90 ml का 90 ml का जो है 26,4,000 इसी तरह 250 ml का 19,5,000 कप आप तयार कर सकते हैं इसके बाद देखिए यहां प्रोडक्शन जो है कैपिसिटी दिया गया है पर आवर जो है आप प्रोडक्शन टोटल होगा 10,36,800 इसी तरह 100 ml का भी होगा यानि इतना ही अब बात कर लेते हैं देखिए यहां दिया गया है 37,000 पेपर का कोस्ट लगता है जेल प्राइस जो है आपको लगभग जो है 39 रुप्या 50 पहिचा 100 कप का आता है 90 ml का 100 ml का 30.5 यानि 30 रुप्या 50 पहिचा 110 ml का 33 रुप्या इसी तरह से जो है दिया गया जो आप देख सकते हैं एप्रोक्सिमेटली जो है आपको टोटल खर्च जो है 100 कप त्यार करने में 25 रुप्या 77 पहिचा मैक्सिमम लगता है जो आप शेल करते हैं मार्केट में रिस्रिब्यूटर प्राइस में जो है मीनिमं 29 रुप्या 50 पहिचा में तो आपको जो है टोटल प्रोफिट होता है पर 100 कप पे 3 रुप्या 74 पहिचा और महीना में इस तरह से आप जो है 38,823 रुप्या इंकम कर सकते हैं यह 90 ml का कप से इसके तरह 100 ml का कप से जो है 37,780 रुप्या इसके बाद 100 110 ml का जो है कप इसे 33,809 रुप्या इसी तरह का जो है आप 250 ml का कप से 52,354 रुप्या झाल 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 झाल